तो हेलो गाइस, आपने इन दिनों द Kerala Story तो देखी होगी और अगर ये नहीं देखी तो आपने यूट्यूब कंट्रोवर्सी वीडियोस तो जरूर देखी होगी इस फिल्म्स की। लेकिन छोड़ो, ये हमारे चैनल का टॉपिक नहीं है। आज मैं एक बहुत ही अमेजिंग tutorial लेके आया हूँ जिसमें मैं Step-by-Step बताने वाला हूँ कि इस फिल्म का जो इंट्रो है उसको Premiere Pro में हम कैसे बना सकते हैं। तो चलो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. इस इंट्रो को बनाने के लिए हमको ये दोनों चीज चाहिए होगी। पहला है ये बैकग्राउंड, ये मैंने अनस्प्लैश से डाउनलोड करा था, इसकी डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप वहां से जाके इजीली डाउनलोड कर सकते हो। दूसरा ये पार्टिकल्स की वीडियो है, तो आपको ये दोनों चीज को डाउनलोड कर लेना है। फिर हम अपने बैकग्राउंड को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे और इसको सिलेक्ट करके आपको इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल में आ जाना है और यहाँ से इसको रोटेट कर देना है। मैं इसको 270 डिग्री रोटेट कर देता हूँ और इसके साइज को एकदम स्क्रीन साइज में परफेक्ट फिट कर देता हूँ। फिर अभी ये हमारा बैकग्राउंड थोड़ा ज्यादा ही ब्राइट है, इसको डार्क करने के लिए हमको सीधे कलर पैनल में चले जाना है और यहाँ से कर्व्स में चले जाना और सिंपली एक एस कर्व बना लेना। फिर अभी हमारा बैकग्राउंड ये थोड़ा ब्लैक एंड व्हाइट है, इसमें ग्रीन टिंट चाहिए, तो उसके लिए आपको टेम्परेचर को माइनस थर्टी फाइव कर देना है और टिंट को भी माइनस थर्टी फाइव कर देना है। तो आप देख सकते हो ग्रीन टिंट आ चुका है। फिर आपको इस बैकग्राउंड की ओपेसिटी को कम कर देना है, तो मैं थर्टी पे कर देता हूँ। फिर अब हमारा बैकग्राउंड परफेक्टली सेट हो चुका है। अब हम नेक्स्ट स्टेप में टेक्स्ट को लिखेंगे, तो मैं सिंपली टी प्रेस करके टाइप टू ले लूंगा और यहाँ पे केरला लिख दूंगा। फिर इसके साइज को इंक्रीज कर दूंगा और इसको सेंटर अलाइन कर दूंगा। फिर इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल में आ जाना है और यहाँ से टेक्स्ट में क्लिक करके आपको इसका फॉन्ट चेंज कर देना है। तो आपको जो भी सही लग रहा है आप वो फॉन्ट डाल सकते हो। मैं यूज कर रहा हूँ सेंचुरी गॉथिक बोल्ड और यहाँ पे ये ऑल कैप्स वाले आइकन में क्लिक कर देना। फिर आप देख सकते हो हमारा टेक्स्ट पूरा कैपिटल लेटर में हो चुका है। मैं इसको वापस सेंटर अलाइन कर देता हूँ। फिर आपको इस फिल वाले आइकन में क्लिक करना है और इसका कलर चेंज कर देना है ग्रीन में। तो मैं जो कलर कोड डाल रहा हूँ आप सेम डाल सकते हो, three D seven three four two. तो हमारा टेक्स्ट एकदम रेडी हो चुका है। अब हम नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। आपको सिंपली यहाँ से ग्राफिक्स वाले पैनल में आ जाना है और यहाँ पे एडिट में क्लिक करना है और यहाँ से न्यू आइटम में क्लिक करके एक रेक्टेंगल ले लेना है। फिर इसको अपने स्क्रीन साइज के जितना कर देना और यहाँ से फिल में क्लिक करके इसको व्हाइट कलर का कर देना। फिर मैं एडिटिंग वाले पैनल में आ जाता हूँ और यहाँ से इफेक्ट्स में आगे सर्च कर लेना है टर्ब्यूलेंट डिस्प्लेस और इसको अपने रेक्टेंगल में ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना। फिर आपको यहाँ पे अमाउंट दिख रहा होगा, अमाउंट को कर देना है आपको मैक्स से एकदम टेन थाउजेंड, साइज को कर देना है सिक्सटी और यहाँ से कॉम्प्लेक्सिटी को कर देना है टेन। फिर आपको नीचे पे को आ जाना है और इसकी ओपेसिटी को जीरो कर देना है। फिर आपको यहाँ पे ओपेसिटी में की फ्रेम लगा देना है और यहाँ पे अमाउंट में की फ्रेम लगा देना है। फिर आपको तीन सेकंड आगे आना है और ओपेसिटी को कर देना है हंड्रेड और आपको अमाउंट को डिक्रीज कर देना है। तो अभी के लिए मैं इसको टू थाउजेंड पे ही रख रहा हूँ, अगर हमें जरूरत पड़ेगी तो हम इसको कम ज्यादा कर लेंगे। फिर आपको यहाँ पे इवोल्यूशन में की फ्रेम लगा देना है और यहाँ से एंड में आ जाना है और इसको कर देना है 75। तो मैं आपको एक बार की फ्रेम्स दिखा देता हूँ। तो हमने सबसे पहले अमाउंट और ओपेसिटी में की फ्रेम लगाया था तीन सेकंड तक, फिर तीन सेकंड के बाद से हमने इवोल्यूशन में की फ्रेम लगाया एंड तक और हमने 75 कर दिया। तो आपको स्टार्टिंग वाले की फ्रेम्स को पकड़ के ईज आउट लगा देना है और एंड वालों को पकड़ के ईज इन। सेम ऐसा ही ओपेसिटी में भी लगा देना, स्टार्टिंग वाला पकड़ के ईज आउट और एंड वाला पकड़ के ईज इन। इससे हमारी एनिमेशन एकदम स्मूथ होगी। फिर आपको सिंपली एक ग्राफिक वाली लेयर में राइट क्लिक करना है और यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। फिर आपको इफेक्ट्स वाले पैनल में आ जाना है और यहाँ से ट्रैक मैट की सर्च कर लेना है और इसको अपनी टेक्स्ट वाली लेयर में ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना। फिर यहाँ से आपको मैट में क्लिक करना है और यहाँ पे वीडियो फोर वीडियो थ्री होगी तो आपको वो सिलेक्ट करना है जिस भी लेयर में आपकी नेस्टेड सीक्वेंस होगी। मेरे में वीडियो थ्री में है तो मैं वीडियो थ्री सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैं प्ले करके दिखाता हूँ और आप देख सकते हो हमारा टेक्स्ट इफेक्ट कुछ ऐसा लग रहा है। तो ये जो इफेक्ट इस टेक्स्ट में हो रहा है वो आप ग्राफिक वाली लेयर में टर्बुलेंट डिस्प्ले से कंट्रोल कर सकते हो। अगर आपको इस इफेक्ट का अमाउंट ज्यादा चाहिए तो आप यहाँ से इंक्रीज कर सकते हो और यहाँ पे आप खुद मैनुअली पूरा चेंज कर सकते हो, जैसा भी आपको टेक्स्ट इफेक्ट चाहिए वैसा आप यहाँ से बना सकते हो। तो मेरे को ये सही लग रहा है तो मैं एज इट इज छोड़ दूंगा। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप में आ जाते हैं और हम इस टेक्स्ट के ऊपर वाले टेक्स्ट को लिख देते हैं। तो मैं सिंपली टी प्रेस करके टाइप टू ले लूंगा और मैं द स्टोरी ऑफ लिख देता हूँ। तो यहाँ इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल में आपको टेक्स्ट में क्लिक कर देना है और मैं फॉन्ट सेम ही यूज कर रहा हूँ पर मैं बोल्ड को हटा के रेगुलर कर देता हूँ और यहाँ नीचे पे को आके फिल कलर में मैं व्हाइट कलर का कर देता हूँ। फिर मैं सिंपली सिलेक्शन टूल ले लेता हूँ और इसको भी एडजस्ट कर देता हूँ। फिर ये वाले टेक्स्ट में भी आपको ओपेसिटी में की फ्रेम लगा देना है। तो आपको स्टार्टिंग फ्रेम में ओपेसिटी को जीरो कर देना है और आपको थोड़ा सा आगे आना है और ओपेसिटी को कर देना है फिफ्टी। फिर वापिस थोड़ा आगे आना है और वापिस कर देना है आपको थर्टी। फिर थोड़ा और आगे आके आपको कर देना है सेवेंटी, फिर वापिस फिफ्टी और अब फाइनली हंड्रेड। और आपको इसमें ईज इन और ईज आउट लगा देना है। तो मैं थोड़े की फ्रेम्स को आगे खिसका देता हूँ क्योंकि हमारा टेक्स्ट स्टार्टिंग में ही शुरू हो जा रहा है। तो मैंने अपने की फ्रेम्स को कुछ इस टाइप का लगाया है। मैंने स्टार्टिंग में करा है यहाँ पे जीरो और फिर थोड़े से आगे जाके मैंने इसको फिफ्टी पे कर दिया है और थोड़े और आगे जाके मैंने इसको थर्टी पे करा है, फिर आगे जाके सेवेंटी और वापस फिफ्टी और फिर फाइनली मैंने हंड्रेड पे कर दिया है। तो मैं प्ले करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो मेरा इफेक्ट कुछ इस टाइप का दिख रहा है। तो हमारी टेक्स्ट एनिमेशन कंप्लीट हो चुकी है। अब हम नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। अब हमको ये पार्टिकल वाली वीडियो को डालना है तो इसमें डबल क्लिक कर देना और यहाँ सोर्स मॉनिटर से खाली वीडियो ओनली ड्रैग कर लेना। फिर आपको इसको सिलेक्ट करके इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल में आ जाना है और यहाँ से ब्लेंड मोड को कर देना है स्क्रीन। फिर इसके बाद आपको यहाँ पे न्यू आइटम में क्लिक करके एक एडजस्टमेंट लेयर बना लेनी है और इसको सबसे ऊपर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना। फिर आपको इसको सिलेक्ट करके चले जाना है सीधे कलर पैनल में और यहाँ से आपको सबसे लास्ट में विग्नेट दिख रहा होगा, इसके अमाउंट को इंक्रीज कर देना। अमाउंट को रख देना है आपको माइनस वन पॉइंट फाइव, मिड पॉइंट को रख देना है ट्वेंटी और यहाँ से फेदर को कर देना है सेवेंटी। फिर आपको इसकी ओपेसिटी भी कम कर देनी है, मैं इसको रख देता हूँ फिफ्टी पे। फिर मैं आपको प्ले करके दिखाऊं तो हमारा टेक्स्ट इफेक्ट कुछ इस टाइप का लग रहा है और आप देख सकते हो ये पार्टिकल्स इफेक्ट उस वीडियो ओवरले से बहुत अच्छे आ रहे हैं। आप इस विग्नेट के अमाउंट को कंट्रोल भी कर सकते हो सिंपली यहाँ ओपेसिटी से। मैं इसको थर्टी पे कर देता हूँ, फिफ्टी थोड़ा ज्यादा ही लग रहा है। फिर अब हम लास्ट स्टेप में आ जाते हैं। आपको सारे लेयर्स को पकड़ना है और सिंपली राइट क्लिक करके नेस्ट कर देना है और आपको स्केल में की फ्रेम लगा देना है। आपको स्टार्टिंग में कर देना है वन हंड्रेड टेन और एंड में आके कर देना है वन हंड्रेड नॉर्मल। फिर मैं आपको प्ले करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो हमारा कैसा एक जूम इफेक्ट आ गया है टेक्स्ट में। और लास्ट में आपको फाइनली ओपेसिटी में की फ्रेम लगा देना है, स्टार्टिंग में कर देना है जीरो, थोड़ा सा आगे आगे आपको कर देना है हंड्रेड और आपको एंड से थोड़ा सा पहले आके की फ्रेम लगा देना है और लास्ट में वापस जीरो कर देना है। फिर आपको सेम स्टार्टिंग वाले की फ्रेम्स में लगा देना है ease out, right click ease out और एंड वाले की फ्रेम में राइट क्लिक ईज इन। तो अब हमारा टेक्स्ट इफेक्ट एकदम रेडी हो चुका है। मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना Visuals By Lalit को।